नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी सीजीएल परीक्षा रद्द करने की मांग अभ्यर्थियों ने की प्रदर्शन। जेएसएससी सीजीएल परीक्षा में धांधली का आरोप लगाकर मंगलवार को मोराबादी मैदान के पास छात्र अधिकार मंच के नेतृत्व में अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन किया। रोष जताते हुए अभ्यर्थियों ने इसकी उच्च स्तरीय जांच और परीक्षा रद्द करने की मांग की है। अभ्यर्थियों ने कहा है कि बहुत से छात्रों ने ओएमआर सीट खाली छोड़ दी, जो धांधली की ओर इशारा करता है। अभ्यर्थियों ने बताया कि बुधवार को तीन बजे हजारीबाग से आक्रोश मार्च शुरू होगा। परीक्षा रद्द नहीं हुई तो रांची में भी बड़ा आंदोलन किया जाएगा। आरोप लगाया है कि रांची, धनबाद समेत कई परीक्षा केंद्रों में बाहर के अभ्यर्थियों को पहले ही आंसर शीट मिल गई थी। इंटरनेट सेवा बंद कर सरकार खुद साबित कर रही है कि वह गड़बड़ी में शामिल है। यूपीएससी, जेपीएससी जैसी परीक्षाओं में इंटरनेट बंद नहीं किया जाता, लेकिन सीजीएल जैसी परीक्षा में इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है। Jharkhand के ड्रॉप आउट बच्चों को स्कूल लाने में मदद करेगी स्वयंसेवी संस्थाएँ। Jharkhand में आउट ऑफ स्कूल बच्चों को विद्यालय से जोड़ने, विद्यालयों में शून्य ड्रॉप आउट सुनिश्चित करने और शत प्रतिशत नामांकन कराने में राज्य में संचालित स्वयंसेवी सहयोगी संस्थाएँ शिक्षा विभाग को गैर वित्तीय आधार पर सहयोग प्रदान करेगी। वे school score card project impact के सफलतापूर्वक क्रियान्वयन को भी सुनिश्चित करेगी। राज्य शिक्षा परियोजना परिषद द्वारा 24 स्वयंसेवी सहयोगी संस्थाओं के प्रतिनिधियों और जिला प्रभाग प्रभारियों के लिए इस संबंध में विशेष संयुक्त प्रशिक्षण कार्यशाला आयोजन की गई। इस कार्यशाला में राज्य शिक्षा परियोजना निदेशक आदित्य रंजन ने उपस्थित प्रतिनिधियों से कहा है कि बेहतर शिक्षा व्यवस्था को सुनिश्चित करने में शिक्षा विभाग के साथ साथ स्वयंसेवी सहयोगी संस्थाओं का भी अहम योगदान है। विद्यालयों की शैक्षणिक गुणवत्ता को उत्कृष्ट बनाने और बच्चों को शिक्षा के मुख्य धारा से जोड़ने में संस्थाएँ सहयोग दे। उन्होंने संस्थाओं द्वारा समर्थित विद्यालयों में शत प्रतिशत नामांकन, शत प्रतिशत ट्रांजिशन और शून्य ड्रॉप आउट के लक्ष्यों को प्राप्त करते हुए प्रत्येक महीने कम से कम 10 विद्यालयों के लक्ष्य को प्राप्त करने का निर्देश दिया है। Jharkhand में 25 और 26 सितंबर को भारी बारिश। Jharkhand में 30 सितंबर तक बारिश के आसार हैं। मंगलवार को भी बारिश हुई है। वहीं 25 और 26 सितंबर को भारी बारिश हो सकती है। कहीं-कहीं गरज के साथ वज्रपात की भी आशंका जताई गई है। वहीं तेज हवाएँ चल सकती है। मौसम विभाग ने इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। Jharkhand में मौसम का मिजाज बदलेगा। राजधानी रांची, पश्चिमी सिंहभूम, धनबाद, गिरिडीह और हजारीबाग में कुछ ही घंटे में गरज के साथ बारिश हो सकती है। बता दें, Jharkhand के उत्तर पूर्वी, दक्षिण पूर्वी और निकटवर्ती मध्य भागों में 25 सितंबर को कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। इनमें देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, पाकुड़, जामताड़ा, साहिबगंज समेत अन्य जिले शामिल हैं। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि कहीं-कहीं गरज के साथ वज्रपात भी हो सकता है। इस दौरान तेज हवाएँ भी चल सकती है। मौसम को देखते हुए येलो अलर्ट जारी किया गया है।
सीएम हेमंत ने चतरा को 841 करोड़ की दी सौगात। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren मंगलवार को चतरा दौरे पर थे। उन्होंने इटखोरी स्थित मां भद्रकाली की पावन धरती पर आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में चतरा और कोडरमा को 841 करोड़ रुपए से अधिक की सौगात दी है। लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण भी किया। उन्होंने कहा कि विपक्ष के लोग धन बल से संपन्न हैं, झूठ सच करने में माहिर हैं। ऐसे में गरीब लोगों को लगता है कि ये जो बोलता है वह सही बोलते होंगे। केंद्र की एनडीए सरकार देश की सबसे भ्रष्ट सरकार है। उनके पिता को लेकर अपशब्द बोलने वाले चेत जाएं। cm Hemant Soren ने 841 करोड़ की 702 विकास योजनाओं का तोहफा चतरा और कोडरमा जिले को दिया है। लगभग पाँच लाख लाभुकों के बीच सात सौ छत्तीस करोड़ रुपए से ज्यादा की परिसंपत्तियों का वितरण किया गया। इस मौके पर पोषण सखियों के बीच नियुक्ति पत्र का भी वितरण किया गया है। Jharkhand के तैंतालीस हजार साहिया को अब चार हजार मासिक मानदेय। Jharkhand में राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के तहत कार्यरत बयालीस हजार नौ सौ चौंसठ साहिया को अब विभिन्न कार्यक्रमों में मिलने वाली प्रोत्साहन राशि के अलावा चार हजार रुपये मासिक मानदेय भी मिलेगा। हेमंत सरकार ने मानदेय की राशि एक हजार रुपये बढ़ाने का निर्णय लिया है। इससे अब राज्य सरकार अतिरिक्त मानदेय के रूप में दो हजार रुपये प्रत्येक सहिया को प्रदान करेगी। स्वास्थ्य विभाग ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। सहिया को राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के तहत दो हजार रुपये मानदेय निर्धारित है। बता दें, राज्य सरकार अतिरिक्त मानदेय के रूप में एक हजार रुपये प्रदान करती थी, इसे बढ़ाकर अब दो हजार रुपये करने का निर्णय लिया गया है। इससे राज्य सरकार पर प्रति वर्ष दस हजार तीन सौ ग्यारह पॉइंट तीन छह लाख रुपए अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। राज्य सरकार ने सहिया साथी बीटीटी तथा एसटीटी को मिलने वाली प्रोत्साहन राशि भी बढ़ाने का निर्णय लिया है। शिक्षा विभाग ने बीआरपी और सीआरपी को नौकरी से निकाला। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के निदेशक आदित्य रंजन ने उन बीआरपी को हटाने का आदेश दिया है जिन्होंने इस माह शून्य से पाँच विद्यालयों का ही निरीक्षण किया है। इन्होंने उन सीआरपी को भी सेवा मुक्त करने को कहा है जिन्होंने शून्य से दस विद्यालयों का ही निरीक्षण किया है। निदेशक ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं जिला शिक्षा अधीक्षकों को पत्र भेजकर यह कार्रवाई करने को कहा है। उन्होंने निर्देश दिया है कि ऐसे साधन सेवियों की पहचान कर उनसे स्पष्टीकरण पूछा जाए, संतोषजनक जवाब नहीं देने पर उन्हें सेवा मुक्त भी किया जाए। राज्य परिवहन निदेशक ने सितंबर माह में अब तक विद्यालयों के हुए निरीक्षण का जिलावार ब्यौरा देते हुए कहा है कि प्रखंड साधन सेवियों द्वारा उनसठ प्रतिशत तथा संकुल साधन सेवियों द्वारा साठ प्रतिशत विद्यालयों का ही निरीक्षण किया गया। कई ऐसे प्रखंड हैं संकुल में जहां के साधन सेवियों ने एक भी विद्यालय का भ्रमण नहीं किया है।
बीजेपी के भानु प्रताप ने कहा, सरकारी पैसों से kalpana Soren का चेहरा चमका रहे। Jharkhand के भाजपा विधायक भानु प्रताप शाही ने मंगलवार को kalpana Soren पर गंभीर आरोप लगाए हैं। भानु प्रताप शाही ने आरोप लगाया है कि मैया सम्मान यात्रा को लेकर सरकार धन का दुरुपयोग कर मुख्यमंत्री की पत्नी kalpana Soren का चेहरा चमकाने व हेमंत सोरेन का चेहरा बचाने का कार्य किया जा रहा है। उन्होंने आरोप लगाया है कि विश्व विख्यात ऐतिहासिक श्री बंशीधर मंदिर में भगवान का दर्शन पूजन के लिए भी राजशाही परिवार और ट्रस्ट के द्वारा भेदभाव बरता जा रहा है। उन्होंने कहा है कि एक तरफ बारह के बाद कपाट बंद होने पर दर्शन को पहुँची kalpana Soren के लिए कपाट खोल दिया जाता है। वहीं भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी को मंदिर के नियम का हवाला देते हुए बाहर भगवान की तस्वीर रख पूजा कराया जाता है। भानु ने कहा है कि श्री बंशीधर मंदिर के ट्रस्टी, जिला अधिकारी व मुख्य सचिव से इन सवालों का जवाब चाहिए। आठ माह पूर्व बाबूलाल मरांडी बारह बजे के बाद मंदिर पहुँचे थे, तब कपाट बंद हो गया था। बीजेपी की सरकार बनी तो लाडली बहनों को इक्कीस सौ रुपये प्रति माह देंगे। केंद्रीय कृषि मंत्री और भाजपा के Jharkhand चुनाव प्रभारी शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि Jharkhand में सरकार बनी तो यहाँ लाडली बहनों को प्रति माह इक्कीस सौ रुपये देंगे। यह काम मध्य प्रदेश में बीते बीस साल से किया जा रहा है। देश में जहां जहां भाजपा की सरकार है वहां लाडली बहनों को सम्मान राशि दी जा रही है। केंद्रीय मंत्री मंगलवार को गोड्डा के मेला मैदान में भाजपा की ओर से आयोजित जनसभा में बोल रहे थे। इस दौरान उन्होंने राज्य की हेमंत सरकार पर तीखा हमला किया है। उन्होंने कहा है कि हेमंत सरकार ने चुनाव के तीन माह पूर्व मैया सम्मान योजना लाई है। केंद्रीय मंत्री ने कहा है कि सरकार बीते साढ़े चार साल तक क्या कर रही थी। केंद्रीय मंत्री यहाँ भी नहीं रुके। उन्होंने कहा है कि संताल परगना में घुसपैठ के मुद्दे पर हेमंत सरकार को जमकर घेरा। शिवराज ने कहा है कि जेएमएम अर्थात जुल्म, मर्डर और माफियागिरी है, इनसे राज्य का भला नहीं हो सकता। आरटीओ कार्यालय का क्लर्क छह हजार रिश्वत लेते गिरफ्तार। Jharkhand में एसीबी ने भ्रष्टाचार के खिलाफ एक बार फिर बड़ी कार्रवाई की है। मामला हजारीबाग का है, जहां भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने आरटीओ कार्यालय में पदस्थापित क्लर्क विकास कच्छप को रंगे हाथ छह हजार रुपये रिश्वत लेते गिरफ्तार कर लिया है। फिलहाल एसीबी आगे कार्रवाई करने में जुट गई है। जानकारी के मुताबिक क्लर्क विकास कच्छप ने राजकुमार नामक एक शख्स से छह हजार रुपये परमिट रेनुअल कराने के एवज में मांगा था। बता दें कि आवेदक विजय नामक बस संचालक का मालिक है और उसका बस रांची देवघर मार्ग पर चलता है। आवेदक यह पैसे नहीं देना चाहता था, इसलिए उसने इसकी शिकायत एसीबी हजारीबाग से की है। आवेदक के आवेदन पर भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने तुरंत संज्ञान लिया और मामले का सत्यापन किया है। Jharkhand विधानसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा पूरी। भारत निर्वाचन आयोग की तेरह सदस्यीय टीम ने Jharkhand विधानसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा पूरी कर ली है। राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ बैठक के बाद मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार एवं उनकी टीम ने दो दिन तक विधानसभा चुनाव की तैयारियों का जायजा लिया।
राजनीतिक दलों की मांगों और आपत्तियों को सुना, फिर सरकार के आला अधिकारियों और चुनाव के दौरान काम करने वाली प्रवर्तन एजेंसियों के साथ बैठक की। उन्होंने जरूरी दिशा निर्देश भी दिए हैं। बता दें, मंगलवार को दो दिन की यात्रा पूरी करने के बाद निर्वाचन आयोग की ओर से एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई, जिसमें बताया गया है कि Jharkhand विधानसभा चुनाव 2024 में 2.59 करोड़ मतदाता अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे। Jharkhand कैबिनेट की बैठक 27 सितंबर को। Jharkhand की Hemant Soren कैबिनेट की बैठक 27 सितंबर को होगी। राजधानी रांची के धुरवा स्थित प्रोजेक्ट बिल्डिंग में शाम चार बजे से बैठक होगी। Jharkhand विधानसभा चुनाव की तारीखों की घोषणा से पहले होने वाली कैबिनेट की बैठक में कई अहम और लोक लुभावने फैसले होने की उम्मीद है। बता दें, मंत्रिपरिषद की बैठक के बारे में मंगलवार को मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग की ओर से यह जानकारी दी गई। इसमें कहा गया है कि Hemant Soren की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक शुक्रवार को चार बजे से Jharkhand मंत्रालय स्थित मंत्रिपरिषद कक्ष में होगी। पलामू बाघ रिजर्व क्षेत्र में 35 गाँव के विस्थापन और पुनर्वास लंबित। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण द्वारा NTCA chief wild life warden Karnataka सरकार को भेजे गए पत्र में यह बताया गया है कि उन्नीस राज्यों में तिरपन बाघ रिजर्व क्षेत्र हैं। इन तिरपन बाघ सुरक्षित क्षेत्र के कोर एरिया में पाँच सौ इक्यानवे गाँव में लगभग चौंसठ हजार आठ सौ एक परिवार रहते हैं। इसके अनुसार Jharkhand के एकमात्र पलामू बाघ रिजर्व क्षेत्र के कोर एरिया में 35 गाँव के 5070 परिवार का विस्थापन एवं उनका पुनर्वास किया जाना है। लेकिन अभी तक वन विभाग पलामू बाघ रिजर्व एरिया में सिर्फ आठ गाँव के कोर एरिया में होने का दावा करती है। इन गांवों के अलावा और कौन कौन से सत्ताईस गाँव हैं, इसका उल्लेख नहीं है। घुसपैठ रोकने के लिए Jharkhand में बीजेपी की सरकार जरूरी। Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी की परिवर्तन यात्रा चल रही है। हर दिन पार्टी के बड़े नेताओं को राज्य में आना जाना लगा हुआ है। इसी क्रम में पश्चिम बंगाल के नेता प्रतिपक्ष शुभेंदु अधिकारी मंगलवार को बोकारो पहुँचे, जहाँ उनका अमर बाउरी समेत अन्य नेताओं ने जोरदार स्वागत किया। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत कर दावा किया है कि राज्य में भाजपा के पक्ष में माहौल है। घुसपैठ रोकने के लिए Jharkhand में बीजेपी को सत्ता में आना जरूरी है। भाजपा नेता शुभेंदु अधिकारी धनबाद में होने वाले बीजेपी की परिवर्तन शामिल हुए बोकारो पहुँचे, लेकिन धनबाद रवाना होने से पहले उन्होंने मीडिया से बातचीत की। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में बीजेपी के पक्ष में माहौल है। प्रधानमंत्री और गृह मंत्री की सभा उमड़ी भीड़ इसका बड़ा उदाहरण है। बाबूलाल ने कहा, साजिश का पता न चले इसलिए बंद करा दिया इंटरनेट। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने राज्य सरकार के खिलाफ अपने तेवर और तल्ख कर लिए हैं। उन्होंने कहा है कि बीजेपी प्रदेश कार्यालय में जेएसएससी सीजीएल परीक्षा के अभ्यर्थियों ने मुझसे मुलाकात की और परीक्षा में हुई साजिश से अवगत कराया।
बाबूलाल ने ट्वीट में आगे लिखा है कि हेमंत सरकार ने इस बार जेएसएससी सीजीएल परीक्षा में चोरी कराने का नया तरीका ईजाद किया और पूरे राज्य में इंटरनेट बंद करा दी ताकि किसी को इसकी साजिश का पता न चल सके। बाबूलाल ने आगे लिखा है कि दरअसल इस जेएसएससी सीजीएल परीक्षा में जो प्रश्न पत्र आए हैं वो पूर्व में हुई जेएसएससी सीजीएल परीक्षा के प्रश्नों के हूबहू मेल खा रहे हैं। जेएसएससी सीजीएल रीजनिंग के 20 में 16 प्रश्न जेएसएससी सीजीएल दो हज़ार अठारह उन्नीस टीआरई वन से हूबहू मिलाने पर पाए गए हैं। वहीं जेएसएससी सीजीएल मैथ के 20 में से 16 प्रश्न जेएसएससी संयुक्त स्नातक स्तर सीबीटी परीक्षा से हूबहू मिलते हैं। यह बेहद ही संदेहास्पद है। 26 सितंबर से all India sub junior under 13 badminton. Ranchi के खेलगांव स्थित ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव इंडोर स्टेडियम में 26 सितंबर से 1 अक्टूबर तक all India sub junior under 13 badminton ranking championship का आयोजन किया जा रहा है। मंगलवार को रांची बैडमिंटन संघ ने प्रेस वार्ता पर प्रतियोगिता की जानकारी दी है। Jharkhand बैडमिंटन संघ के प्रभाकर राव, रांची जिला बैडमिंटन संघ के अध्यक्ष आर के मलिक, सचिव एन के डे ने मौके पर कहा है कि इस प्रतियोगिता में देश भर के लगभग 400 बालक व बालिका भाग लेंगे। 26 और 27 सितंबर को प्रारंभिक मुकाबले खेले जाएंगे, जिसमें एकल मुकाबले में टॉप 32 और युगल में टॉप 16 बालक और बालिका खिलाड़ी को मेन ड्रा में जगह मिलेगी। लातेहार में 28 शराब दुकान अनिश्चितकालीन के लिए बंद। लातेहार जिले के 28 सरकारी शराब दुकानों में कार्यरत कर्मियों का तीन माह से मानदेय भुगतान लंबित है। इसे लेकर पहले भी उत्पाद मंत्री, डीसी व उत्पाद अधीक्षक से कर्मी गुहार लगा चुके हैं। बता दें, 27 सितंबर तक जिले में संचालित सरकारी शराब दुकानों के इंचार्ज व सहायक कर्मियों को पिछले तीन माह से मानदेय का भुगतान नहीं किया गया तो वे 28 सितंबर से अनिश्चितकालीन के लिए दुकान बंद कर देंगे। Jharkhand में इस साल धनबाद में सर्वाधिक बारिश। Jharkhand में तीन साल के बाद सामान्य बारिश हुई है। मौसम विभाग के आंकड़े के अनुसार तेईस सितंबर तक Jharkhand में नौ सौ उनचालीस पॉइंट तीन मिलीमीटर बारिश हुई है, जो सामान्य से चार प्रतिशत कम है। पिछले दिनों साइक्लोनिक सर्कुलेशन के कारण Jharkhand के लगभग सभी जिलों में अच्छी बारिश हुई। हालांकि पाँच जिलों में सामान्य से कम बारिश का आंकड़ा बीस से अधिक है। आंकड़ों के अनुसार पाकुड़ में सबसे कम बारिश हुई है। वहीं तेईस सितंबर तक पाकुड़ में इक्यावन प्रतिशत कम बारिश हुई। अब तक पाकुड़ में पाँच सौ बावन पॉइंट चार मिलीमीटर बारिश हुई, जबकि सामान्य बारिश ग्यारह सौ चौंतीस पॉइंट चार मिलीमीटर है। वहीं देवघर, चतरा, साहेबगंज में भी सामान्य से कम बारिश हुई है। kalpana Soren की मैया सम्मान यात्रा दूसरे दिन डाल्टनगंज। गांडे विधायक kalpana Soren की मैया सम्मान यात्रा दूसरे दिन पलामू प्रमंडल में शुरू हुई। विधायक ने डाल्टनगंज स्थित मां गढ़देवी मंदिर में पूजा अर्चना कर इस यात्रा का शुभारंभ किया है। वहीं मैया सम्मान यात्रा के दूसरे दिन kalpana Soren मेदिनीनगर, सतबरवा, बकोरिया, लातेहार, चंदवा, बालूमाथ, हेरहंज और पांकी में मैया सम्मान यात्रा करेंगी। इस यात्रा में बतौर मुख्य अतिथि महिला बाल विकास समाज कल्याण मंत्री बेबी देवी, कृषि मंत्री दीपिका सिंह पांडे और पेयजल मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर सहित कई लोग शामिल हैं।
Jharkhand में सीमाएँ होंगी सील, मुख्य निर्वाचन आयुक्त। Jharkhand में विधानसभा चुनाव कराने को लेकर निर्वाचन आयोग ने कमर कस ली है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार के नेतृत्व में आयोग की टीम ने सूबे में सभी प्रवर्तन एजेंसियों के साथ बैठक कर चुनाव तैयारियों की समीक्षा की है। आयोग ने साफ कर दिया है कि निष्पक्ष चुनाव के लिए सभी दलों को समान लेवल प्लेइंग फील्ड मुहैया कराई जाएगी। सूबे में चुनाव के दौरान पड़ोसी राज्यों से किसी भी तरह की गड़बड़ी न हो, इसके लिए सीमाएँ सील करने के निर्देश भी अधिकारियों को दिए जाए हैं। चुनाव की तारीखों पर आयोग फैसला कब लेगा, ऐसे तमाम सवालों पर मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार ने संवाददाताओं के सामने अपनी बात रखी। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने कहा है कि हमने राज्य में सभी प्रवर्तन एजेंसियों के साथ बैठक की, सभी को स्पष्ट निर्देश दिए हैं, चुनाव निष्पक्ष होनी चाहिए। यही नहीं, सभी पार्टियों को समान लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। डीएमएसपी को निर्देश दिए गए हैं कि चुनाव में किसी भी प्रकार का प्रलोभन जैसे ड्रग्स आदि की समस्या से कड़ाई से निपटा जाए। Jharkhand में पाँच स्वर्ण ब्लॉक नीलामी के लिए तैयार। Jharkhand में जल्द ही पाँच स्वर्ण ब्लॉक से खनन आरंभ होगी। सभी ब्लॉक नीलामी के लिए तैयार हैं, इसकी प्रक्रिया जल्द ही पूरी कर ली जाएगी। Jharkhand राज्य भूतात्विक परिषद की बैठक में मंगलवार को खान निदेशक शशि रंजन ने यह जानकारी दी है। उन्होंने खनन पट्टा क्षेत्र के सीमांकन के लिए आधुनिकतम तकनीक के उपयोग पर बल दिया। यह सुनिश्चित करने को कहा है कि नीलामी के समय दो खनिज ब्लॉक के मध्य ओवरलैपिंग का मुद्दा सामने न आए। इसके पूर्व खान सचिव जितेंद्र सिंह ने अधिक राजस्व वसूली पर फोकस करते हुए काम करने का निर्देश दिया है। रामगढ़ में सत्रह एकड़ मठ जमीन बेचने के मामले में एफआईआर। रामगढ़ में मठ की जमीन को फर्जी डीड के आधार पर बेचने के आरोप सत्य साबित हो रहे हैं। अपराध अनुसंधान विभाग की प्रारंभिक जांच में स्पष्ट तौर पर यह बात सामने आई है और कुछ अधिकारियों की मदद से फर्जी कागजात तैयार कराए गए और इसके आधार पर राधा स्वामी मठ की जमीन बेच दी गई। शिकायतकर्ता पंकज महतो के अनुसार कुदरू खुर्द थाना खाता नंबर सतहत्तर, प्लॉट नंबर पंद्रह सौ नब्बे, सोलह सौ पच्चीस आदि को मिलाकर जमीन सत्रह पॉइंट एक आठ एकड़ है और यह बेशकीमती है। शिकायतों के आधार पर मामले की जांच सीआईडी से कराई गई तो पूरा प्रकरण खुलकर सामने आ गया है। गिरिडीह में पेंशन से वंचित आवेदकों ने सीओ को घेरा। पेंशन का आवेदन देने के आठ माह बाद भी स्वीकृति नहीं मिलने से जरुआडीह पंचायत के आवेदकों ने सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में पहुँची सीओ प्रियंका प्रियदर्शी को घेर लिया है। आवेदकों ने सीओ से आवेदन पर कार्रवाई नहीं होने के बाद सरकार आपके द्वार में आवेदन लेने के उद्देश्य के बारे में जानकारी मांगी। उन्होंने कहा, जब आवेदन देने के आठ माह बीत जाने के बाद भी कोई पहल अधिकारी नहीं करते तो फिर इस तरह के आयोजन में आवेदन लेकर जनता को बेवकूफ़ क्यों बनाया जा रहा।
आवेदकों के भड़के रुख से सीओ को खासी परेशानी झेलनी पड़ी। हालांकि मामला प्रखंड कार्यालय से संबंधित था, लेकिन बीडीओ की अनुपस्थिति में सीओ के पहुंचने के बाद आवेदकों ने जोरदार विरोध किया है। हालांकि सूझबूझ का परिचय देते हुए सीओ ने आवेदकों को समझाने का कार्य की और बताया कि मामला उसके संज्ञान में नहीं था, क्योंकि मामला प्रखंड कार्यालय से जुड़ा हुआ है। यूपी और असम के सीएम का कार्यक्रम रद्द। बेरमो विधानसभा क्षेत्र के करगली फुटबॉल ग्राउंड में 25 सितंबर को होने वाला उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ तथा असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा का कार्यक्रम को रद्द कर दिया गया है। चार दिन पहले योगी का कार्यक्रम रद्द हुआ, उनकी जगह असम के मुख्यमंत्री का कार्यक्रम रखा गया, लेकिन अचानक मंगलवार को उनका भी कार्यक्रम रद्द हो गया। गिरिडीह के पूर्व सांसद व परिवर्तन संकल्प यात्रा के प्रभारी रविंद्र कुमार पांडे ने प्रेस बयान जारी कर कहा है कि दिल्ली के सांसद मनोज तिवारी का आना निश्चित हुआ है। सभा अपराह्न तीन बजे से होगी। जानकारी के अनुसार परिवर्तन संकल्प यात्रा रथ बुधवार की सुबह बेरमो बीस क्षेत्र पहुंचेगी। रथ में पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी, धनबाद सांसद ढुलू महतो सहित कई अन्य नेता रहेंगे। बीजेपी की सरकार बनी तो विकास में नहीं कोई कसर। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने Jharkhand विधानसभा चुनाव में सोमवार को गिरिडीह जिले के गांडे और हजारीबाग जिले के बरकट्टा विधानसभा में परिवर्तन सभाओं को संबोधित करते हुए कहा है कि आपके वोट से सोरेन परिवार सत्ता में आया और जनता व प्रदेश का विकास करने की बजाय मुख्यमंत्री Hemant Soren और उनकी पार्टी परिवार भ्रष्टाचार में आकंठ डूब गए और अपना विकास करने लगे। मुख्यमंत्री रहते किए गए भ्रष्टाचार के कारण Hemant Soren को जेल जाना पड़ा। जेल से छूटते ही दोबारा मुख्यमंत्री बन गए। Jharkhand की भोली भाली जनता जिस पार्टी से प्रदेश के विकास की उम्मीद लगाए बैठी है, वह प्रदेश को लूटने भ्रष्टाचार में व्यस्त है। Jharkhand की जनता रोजी रोटी के लिए संघर्ष कर रही है। आप भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद देकर सेवा का मौका दे। भाजपा Jharkhand को विकसित प्रदेश बनाएगी। Jharkhand सरकार मैया सम्मान की राशि 2000 देगी। Jharkhand विधानसभा चुनाव की तैयारियों की समीक्षा के बीच मुख्यमंत्री Hemant Soren ने बहुत बड़ी घोषणा कर दी है। राज्य में 18 से 50 साल तक की महिलाओं के लिए शुरू की गई Jharkhand मुक्ति मोर्चा कांग्रेस राष्ट्रीय जनता दल की महागठबंधन सरकार की महत्वाकांक्षी योजना Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की राशि को डबल करने की बात कर दी है। बता दें, Hemant Soren की सरकार ने कहा है कि मैया सम्मान योजना की राशि एक हज़ार रुपये से बढ़ाकर दो हज़ार रुपये कर देंगे। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष और प्रदेश के मुखिया ने आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है कि विपक्षी दलों के नेताओं ने कहते हैं कि विधानसभा चुनाव जीतने के लिए Hemant Soren ने मैया सम्मान योजना की शुरुआत की है। Hemant Soren ने कहा है कि खुद तो ये लोग कुछ करते नहीं, जब हम महिलाओं को सम्मान देना चाहते हैं तो हम पर आरोप लगाते हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.